पहली बात तो ये कि कुल देवता कोई भी हो सकता है। भगवान शिव भी किसी के घर के कुल देवता हो सकते हैं और भगवान कृष्ण भी किसी घर के कुल देवता हो सकते हैं, श्री राम, हनुमान जी महाराज या फिर माता दुर्गा कुलदेवी हो सकती हैं और माताएँ वो कुलदेवी हो सकती हैं। तो जैसे कुलदेवता होता है, ऐसे ही कुलदेवी भी होती हैं। कुलदेवता जैसे बनता है, उसी प्रकार कुलदेवी भी बनती है। एक बात यह कि ज़रूरी नहीं है कि जिस घर में कुलदेवता हो, उस घर में कुलदेवी भी हो। कई घरों में कुलदेवता होते हैं तो कई घरों में कुलदेवी होती हैं तो कई घरों में दोनों होते हैं, कुलदेवी भी होती है और कुलदेवता भी होते हैं। अब कुलदेवता बनते कैसे हैं किसी भी घर के? कुलदेवता कोई जो गाँव के देवता होते हैं, ग्रामीण देवता होते हैं, वो भी कुल देवता हो सकते हैं। कोई पीर भी किसी घर घर का कुल देवता हो सकता है, कोई वीर भी किसी के घर का कुल देवता हो सकता है। अब कुल देवता बनते कैसे हैं, ये जान लेते हैं। देखिए, कुल देवता मान लीजिए आप हैं, आपने कोई मन्नत मांगी, आप भगवान शिव के दरबार में गए, मंदिर में गए, आपने कोई मन्नत मांगी और आपकी मन्नत पूरी हो गई। फिर आपने भगवान शिव की सेवा करना शुरू किया, सोमवार के सोमवार भगवान शिव को स्नान कराना शुरू किया, भोग लगाना शुरू किया, शिवरात्रि के व्रत करना शुरू किया, सोमवार के व्रत करना शुरू किया और धीरे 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 बाबा भोलेनाथ की कृपा से आपके घर में सुख शांति आती चली गई, बरकत आती चली गई। और उस सेवा का फल ये था कि उस सेवा ने आपको फर्श से अर्श तक पहुंचाया, यानी नीचे से ऊपर तक पहुंचाया। बहुत सारी चीज़ें आपको प्राप्त हुई बाबा भोलेनाथ की कृपा से। तो फिर क्या है, आप बाबा भोलेनाथ की ही सेवा करने लगते हो। उसी प्रकार से जब आप पूरी ज़िंदगी बाबा भोलेनाथ की सेवा करते हो, उसके बाद जो आपकी अगली पीढ़ी होगी वो भी बाबा भोलेनाथ की सेवा करेगी। जो तरीका आपने अपनाया है वही तरीका वो भी अपनाएगी। तो इस प्रकार से, और जैसे अगर बाबा भोलेनाथ आपके कुल देवता हो गए, जरूरी नहीं है कि बाबा भोलेनाथ ही आपके घर के कुल देवता हो, जैसे कि मैंने बताया। कोई ग्रामीण देवता भी आपका घर के कुल देवता हो सकते हैं, जैसे हमारे घर के कुल देवता गोगाझार वीर है, ऐसी कई लोगों के घर के कुल देवता मीरा पहलवान है, कई लोगों के घर के देवता जो हैं कुल देवता वो जोतराम बाबा हैं, कई घरों के जो पंच बावरी हैं, तो अलग अलग देवता जो हैं वो होते हैं। किसी के भैरव बाबा होते हैं, किसी के हनुमान जी महाराज होते हैं। तो अब क्या है कि बाबा भोलेनाथ की कृपा से जो कार्य आपके बने, आपकी घर की जो बेल चली, यानी कि संतान आपको मिली, फिर आपकी पीढ़ी को भी वो पूजते हैं, यानी आपकी पीढ़ी भी उन्हें पूजते चली गई। तो इसी प्रकार से फिर वो पूजते चले जाते हैं और वो अपना आशीष जो है वो आप पर बनाते हैं। जो आप मांगते हो वो आपकी मन्नतों को पूरा करते हैं, आपकी इच्छाओं को पूरा करते हैं।
इस प्रकार से एक समय ऐसा आता है दो तीन पीढ़ी के बाद कि वो आपके घर में स्थायी निवास करने लगते हैं, उनका अंश जो है वो आपके परिवार में आ जाता है। अंश कैसे आता है? जब कुलदेवता की कृपा से ही आपके घर में पुत्र की प्राप्ति होती है तो उनका अंश जब उस पुत्र में होता है तो उसी से वंश आगे बढ़ता है तो वो वंश, पूरे वंश में ही उस कुलदेवता का अंश विराजमान हो जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि कुल देवता की साधना के लिए गुरु की आवश्यकता नहीं होती, ना ही कुल देवता की साधना के लिए आपको कुछ बहुत बड़े अनुष्ठान की आवश्यकता होती है। कुलदेवी, कुलदेवता और पितृ हमारे घर के ही देवता होते हैं, जिनका अंश हमारे अंदर विद्यमान होता है। इनको प्रसन्न करने के लिए बहुत ही छोटी सेवा से ये प्रसन्न हो जाते हैं, अगर आप स्वयं इनकी करते हैं। अब मान लीजिए आपके घर की कुल देवता जो हैं, वो भगवान शिव हैं, आपके घर के कुल देवता। तो अगर आप भगवान शिव को मनाओगे तो जहाँ बाहर का कोई व्यक्ति भगवान शिव को मनाने के लिए साल भर पूजा करेगा, अगर आप आपके घर के कुल देवता भगवान शिव हैं तो मात्र और मात्र पंद्रह दिन या महीने की सेवा से ही भगवान शिव शंकर भोलेनाथ प्रसन्न हो जाएँगे। अगर आपके कुल देवता हैं, अब मैं भगवान शिव को कुल देवता का उदाहरण मान रहा हूँ आपको, ऐसे ही जैसे हमारे गोगा जी महाराज हैं तो गोगा जी की सिद्धि जो लोग करते हैं, बाहर के जो लोग करते हैं, जिनके घर के कुल देवता गोगा जी नहीं है तो वो जब वो करते हैं तो उनको काफ़ी समय लगता है, दिक्कतें का सामना करना पड़ता है, गुरु, सुरक्षा मंत्र। पर जो हमारे घर के कुल देवता गोगा जी महाराज हैं, उनको सिद्ध करने के लिए ना तो मुझे गुरु की आवश्यकता है और ना ही सुरक्षा मंत्र की आवश्यकता है, ऐसे ही वो उनकी कृपा मुझे मिल जाती है। तो ये कुल देवता की कहानी होती है कि कुल देवता जो है वो बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। ऐसे ही कुल देवी, अब जिस प्रकार से आपकी मन्नत पूर्ण हुई है तो आपने कुल देवता एक चुन लिए, उसी प्रकार से कुल देवी का चयन होता है कि आपकी मन्नत मांगी और आपकी मन्नत पूर्ण हो गई तो फिर कुल देवी आपके घर की वो बन जाती है। तो कुल देवी और कुल देवता दोनों कई घरों में साथ चलते हैं, तो कई घरों में कुल देवी और कुल देवता अलग अलग होते हैं। किसी घर में कुल देवी होती हैं तो किसी घर में कुल देवता होते हैं। कुलदेवी और कुल देवता हमारे घर के जो हमारा घर होता है उसके, उसकी गद्दी के मालिक होते हैं। पूरा घर उनके नियंत्रण में होता है। अध्यात्म से जोड़कर अगर आप इसे देखते हैं तो पूरा घर उनके नियंत्रण में होता है, भौतिक चीज़ों में नहीं। भौतिक में तो आपके घर का जो मुखिया होगा उसी के नियंत्रण में होगा, पर भौतिक में जैसे कि कोई सूक्ष्म शक्तियां हैं, कोई घर में प्रवेश करती हैं या आपके घर की रक्षा करनी है, तो उन सभी के लिए आपके घर का जो कुल देवता है वो जिम्मेदार होता है, वही आपके घर का नंबरदार होता है, मालिक होता है, वो आपके घर के हर तरीके से रक्षा करता है।
पर होता क्या है कि कई बार ऐसा होता है कि आप जब कुल देवता को भूल जाते हैं, उनका भोग प्रसाद भूल जाते हैं, उनके स्थान पर मेन होता है उनके स्थान पर जाना भूल जाते हैं, तो उस समय कुल देवता कुछ समय तक तो देखता है, उसके बाद में वो क्रोधित हो जाता है। क्रोधित होने के बाद वो आपको कई संकेत भी देता है, पर आप नहीं समझ पाते, उसके बाद फिर नुकसान शुरू हो जाता है। यानी जो सुरक्षा चक्र उसने लगा रखा था हमारे परिवार पे, वो धीरे धीरे उसकी शक्ति को प्रभावहीन करता शुरू कर देता है और उसके बाद में जब एक समय ऐसा आता है वो सुरक्षा चक्र ही हट जाता है। और जब वो सुरक्षा चक्र हट जाता है तो फिर क्या होता है, फिर कोई भी शक्ति आपके घर में प्रवेश कर जाती है। किसी भी भूत प्रेत आस पड़ोस का, आप बाहर गए चौक चौराहे पे कोई भूत प्रेत आपसे आपके शरीर में घुस के और आपके घर में प्रवेश कर गया, उसके बाद वो पूरे घर में घूम रहा है। अगर आपके कुल देवता सुरक्षा चक्र बना के रखते हैं तो वो आपको ही जाने देता है, उस प्रेत बाधा को बाहर खड़ा कर देता है। तो ये होती है कुल देवता की पावर, कुल देवता की शक्ति जो है, ऐसी कुल देवी की होती है। अब जो कुल देवता होते हैं, कुल देवी होते हैं, वो आपके पूर्वजों ने जैसे उन्हें मनाया है उसी प्रकार से उन्हें मनाना होगा। जो परंपरा चली है उसी परंपरा से आपको उनका पूजन करना होगा। कई घरों में सात्विक रूप से कुल देवता को पूजा जाता है तो कई घरों में तामसिक रूप से कुल देवता को पूजा जाता है। तो जैसा पूजा जा रहा है ऐसा ही आपको उनको पूजना होगा। अब कई ऐसे लोग बहन भाई हैं जो तामसिक रूप में कहते हैं जी तामसिक रूप में पूजते हैं हमारे जो कुल देवता पर, हम नहीं चाहते तामसिक रूप में, हम तो सात्विक रूप में पूजना चाहते हैं। तो सात्विक रूप में तो या तो गुरु गुरु देवता से वचन लेगा कि ये भोग आपको देंगे और यही आपको स्वीकार करना पड़ेगा, तो वो मान जाएगा। वरना किसी के शीश पे बुला के, यानी कि खेल के किसी के शरीर में बुला के उस देवता को तब वचन लिया जाएगा कि बाबा ये जो भी तुमको मिला है आप संतुष्ट हुए, अब मेरे पास ये है और यही मैं आपको आगे दूंगा, तो वो मान जाते हैं, कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती। तो इस तरीके से जो कुल देवता है उसका भोग प्रसाद दिया जाता है। होली, दीपावली, ये दो त्यौहार ऐसे होते हैं जिन त्योहारों पर कुल देवता का भोग लगना ही लगना है, उनकी पूजा होनी होनी है, उनकी जोत जलनी ही जलनी है। जो होली के दिन या दीपावली के दिन अपने कुल देवता को नहीं मनाता, ना पूजा पाठ करता है, जोत जलाता है, ना जोत जलाता है, ना उनका भोग लगाता है, तो उसके घर में कुल देवता का दोष उत्पन्न होता है, दिक्कतें शुरू हो जाती हैं। तो इसीलिए कुल देवता का जब दोष उत्पन्न होता है तो दिक्कतें आती हैं, आपको शुरू हो जाती है, काम धंधे बंद हो जाते हैं, कोई काम करते हो तो वो गलत हो जाता है, आपके फैसले लेने की जो क्षमता है वो धीरे धीरे कम होनी शुरू हो जाती है, आप सही फैसला नहीं ले पाते, सही और गलत में सही का चुनाव नहीं कर पाते, और साथ ही साथ आपके घर में संतान की दिक्कत हो जाती है। तो कई जगह आप जाते हो, चौकियों पर जाते हो तो कई लोग कहते हैं जी भूत है, कोई कहता है जी प्रेत है, पर कई लोग जो सच्चे लोग होते हैं वो बताते हैं आपके घर में प्रेत की दिक्कत है, पितर की दिक्कत है, जो कि प्रेत रूप में है। प्रेत का मतलब होता है कि वो आपको कष्ट दे रहे हैं। जब वो आपको कष्ट नहीं देते तो वो पितृ रूप में आ जाते हैं। तो इस तरीके से फिर वो बताता है आपको कि क्या आपको इनको मनाना कैसे, वो जो आपको बताएंगे तरीका उस तरीके से आप उन्हें मनाइए। तो बहुत महत्वपूर्ण है कुल देवता और कुलदेवी की पूजा करना। इनके स्थान पे जाना कभी मत भूलिए। जब भी मौका मिले इनके स्थान पे ज़रूर जाइए और इनका विशेष दिन जिस दिन होता है उस दिन तो इनके स्थान पे ज़रूर जाइए, इनका भोग प्रसाद निकालिए, इनकी सेवा कीजिए, तभी आपका घर सुरक्षित रहेगा और तभी आप एक भौतिक जीवन को बहुत अच्छी तरीके से जी पाओगे, गृहस्थी जीवन आपका सुख में बनेगा। तो ये थी कुलदेवी और कुलदेवता के ऊपर महत्वपूर्ण जानकारी जो कि मैंने आपको बताई। मुझे आशा है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप पहली बार हमारे चैनल shiv kripa पे हैं तो आपके सामने जो लाल कलर का बटन है सब्सक्राइब का, उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप हमारे साथ जुड़ सकें, shiv kripa channel के साथ जुड़ सकें। साथ ही बेल आइकन को दबाइए, घंटे के निशान को, ताकि जो भी हम जानकारी डालें पूजा पाठ से संबंधित वो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। हमारा नया चैनल शिव सत्य, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे भी सब्सक्राइब कीजिए, उसके साथ भी जुड़िए ताकि ऐसे ही जानकारियाँ निरंतर आपको प्राप्त होती रहें। बाबा भोलेनाथ से विनती करता हूँ कि बाबा सदैव आपको सुखी रखे, आपके घर और काम में बरकत रखे, तमाम खुशियाँ आपकी झोली में डाले। हम मिलते एक नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।